अर्थमेटिक मीन में tricks को कैसे अप्लाई कर सकते हैं कि क्वेश्चन बहुत जल्दी आ जाए। देखो यार, आज आइए इस बारे में सीखते हैं, थोड़ा सा नई ट्रिक के बारे में सीखते हैं। जब हम लोगों ने पुरानी बहुत सारी tricks डाली थी ना, तो बहुत सारी tricks के अंदर बच्चों ने बहुत बार कहा कि यार और चैप्टर की tricks डालो। तो मैं सबसे पहले चाहूंगा आप कमेंट करके बताओ इस video के बाद आप कौन से चैप्टर की tricks देखना चाहोगे, कौन से चैप्टर की tricks देखना चाहोगे जिसमें आपको मजा आ जाएगा। चलिए, hey guys, hey guys, hey guys, side and आप लोग मुझे देख रहे हो Unacademy CA Foundation 360 YouTube channel के ऊपर। आइए सरकार देखते हैं हमारी arithmetic progression के ऊपर आने वाली ट्रिक। देखो सबको arithmetic progression का मतलब पता है, देखो वो ऑब्वियसली बात है, वो सबको पता है, उसके लिए अपन डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। मतलब मैं बता देता हूं फिर भी, क्योंकि वो मन है कि दिल है कि मानता नहीं। अच्छा, 2 4 6 8, यानी जब कॉमन डिफरेंस होता है तो क्या उसे अर्थमेटिक मीन बोलते हैं क्या? लाइक 2 4 6 8, आप देख सकते हो सब में क्या दो दो का डिफरेंस है क्या? यस सर। तो भैया जी अब मुझे एक बात बताना, सिर्फ कुछ बातें करूंगा। यहां पर हमारा ए क्या हो जाता है? अच्छा कुछ टर्म्स याद है क्या? हाँ, ए क्या होता है? ए होता है फर्स्ट टर्म। तो यहां पर हमारा ए कौन है सर? यहां पर हमारा ए है 2। फिर एक होता है यहां पर एन, एन मतलब नंबर ऑफ टर्म्स। यूजुअली आपको ये क्वेश्चंस में देके रखा होगा कि आपको कौन से नंबर टर्म निकालनी है, like fifth term, sixth term, eighth term, ninth term. और एक यहां पर होता है डी, डी यानी कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस क्या होता है? Second term minus first term is equal to third term minus second term and goes on. अरे भैया तुम अर्थमेटिक मीन में तभी काम हो काउंट होगे जब तुम्हारा जो है डिफरेंस सेम होगा। लाइक आइए चेक करते हैं, two plus two four plus two six plus two eight, यानी अगर आपका डिफरेंस कॉमन है तभी आपको यूज किया जाता है। बोलो हाँ या ना? अरे सर ये तो बहुत सिंपल है सर, एकदम चुम्मेश्वरी। <laughs> आइए अब इस बात को समझते हैं। एक क्वेश्चन लेते हैं, फोर सेवन इलेवन फोर्टीन एंड जाते जा रही है, जाते जा रही है, जाते जा रही है। अब देखो दो तरह की ट्रिक होती है, एक होती है टर्म वाली, एक होती है सम वाली। कौन कौन सी होती है? एक होती है टर्म वाली, एक होती है सम वाली। आइए मैं आपको पहले बता देता हूं। अच्छा आपको टर्म वाला फॉर्मूला याद, याद है क्या? वो नहीं निकलते एनथ टर्म का फॉर्मूला बताओ। अरे भैया टेंथ क्लास में अगर सीबीएसई में थे तो पढ़ा होगा भैया, कैसी बातें कर रहे हो, तुमको आता नहीं है, छी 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 छी। अच्छा बताओ ट्रिक क्या होती है? ट्रिक होती है A plus n minus one into D. This is the formula, I am sorry, this is the formula of term, A plus n minus one into D. Sum वाले का फॉर्मूला याद है क्या? हाँ sir, n by two two A plus n minus one into D, याद है क्या? हाँ sir, n by two two A plus n minus one into D. पहला फॉर्मूला होता है A plus n minus one into D, दूसरा होता है n by two two A plus n minus one into D. Sir इसकी ट्रिक कैसी होती है, ट्रिक बता दो, जानना चाहते हैं हम। इसकी ट्रिक होती है, देखना, a plus D equals to equals to up to n plus one. ये n प्लस वन तक क्यों जा रहे हैं? क्योंकि हमारा कैलकुलेटर ही n प्लस वन तक जाता है, यानी वो बेसिक्स ऑफ कैलकुलेटर है। अगर आप कैलकुलेटर में करते हो टू इंटू थ्री, देखना अगर आप कैलकुलेटर में करते हो टू इंटू थ्री तो फोर आता है और कैलकुलेटर में यहां पर थ्री लिखा था, यानी हमारा कैलकुलेटर एक्चुअली में हमसे एक कदम आगे चलता है। अब ये बेसिक्स ऑफ कैलकुलेटर में आता है, यहां पर नहीं बता सकता भाई साहब। चलिए ट्रिक हो गया ए प्लस डी, ये अपन ने इस तरीके से इसको कर लिया। यस सर। अब आइए इस बात को समझेंगे, इसकी ट्रिक क्या है, सम वाले की ट्रिक क्या है। ट्रिक इसकी क्या थी, a plus D equals to n plus one. बस इसकी ट्रिक है a plus D equals to equals to up to n plus one. अरे सर आप शायद गलती से लिख रहे हो दोनों बार, रुक जा भाई, थाम बा थाम बा थाम बा, ठीक है। आप क्या करेंगे, क्या हमें सम करना है, मतलब चीजों को जोड़ना है, करेक्ट। दबाएंगे जीटी प्लस और माइनस ए। क्या करेंगे बेटा, जीटी प्लस और माइनस ए। सर हमारे कैलकुलेटर में तो जीटी नहीं है सर, ध्यान से सुनना, लाइफ में जीएफ हो ना हो, कैलकुलेटर में जीटी होना अनिवार्य है, याद रखना, ये वाली बात कभी नहीं भूल सकते, नहीं नहीं नहीं, ठीक है। तो जीटी चाहिए, otherwise without GT you can not use this trick. In that case you have to solve with basics only. Sir what is this plus और माइनस ए? मतलब ए अगर पॉजिटिव है तो प्लस करेंगे, ए अगर नेगेटिव है तो माइनस करेंगे। क्वेश्चन करके बताता हूं ना, आओ एक क्वेश्चन करते हैं। फोर सेवन इलेवन, ठीक है, देखना, find seventh term and seventh sum, दोनों पता लगाओ, सेवंथ टर्म भी पता लगाओ एंड सेवंथ सम भी पता लगाओ। आओ सॉल्व करते हैं। पहले निकालेंगे टर्म सेवन, क्या करेंगे, a plus D equals to equals to up to n plus one. A क्या है, ए है four plus D seven minus four three, eleven minus seven three, fourteen minus eleven three. A plus D equals to equals to up to n plus one. N plus one मतलब कब तक जाएंगे सर, सात बोला है ना, आठ तक जाएंगे। तो four plus three equals to equals to, क्या हमारी सेवंथ टर्म ट्वेंटी टू हुई क्या सर? आ गया आ गया आ गया, मतलब a plus D equals equals to up to n plus one. Sir her question में ऐसा ही करेंगे, हर क्वेश्चन में ऐसा ही करेंगे, ठीक है। सम ऑफ सेवंथ टर्म कैसे निकलेगा सर? देखो four a plus D equals to equals to up to n plus one G T plus और माइनस ए, ए पॉजिटिव है नेगेटिव है, मतलब प्लस फोर है माइनस फोर है सर, प्लस फोर है तो फोर करेंगे। आइए सॉल्व करते हैं। Four plus three equals to equals to अपन गए एट टाइम तक, ये आया ट्वेंटी टू। यस सर, दबाया जीटी हो गया एट्टी सेवन प्लस फोर, ये आएगा एटी एट।
ओहो हो हो हो, मतलब क्या किया बेटा अपन ने, प्लस मतलब four A plus D equal to equal to N plus one G T plus और माइनस ए। ए पॉजिटिव होता है तो प्लस करते हैं, ए नेगेटिव होता है तो माइनस करते हैं। आया क्या समझ में? हाँ सर, एक क्वेश्चन और हो जाए ये माइनस वाला तो मजा आ जाए। तुमने बोला और हम करवा देंगे, चिंता नको पालो रे बाबा। माइनस टू, अरे यार minus twelve, minus ten, minus eight, minus six. Find the sum, term तो ठीक है वो तो निकल जाएगी। Sum of twelfth term, find the sum of twelfth term. Actually में आप टर्म निकालते ही हो, ये we all know that thing. Sir बिना सम निकाले टर्म कैसे, मतलब बिना टर्म निकाले सम कैसे आएगा रे बाबा, रे बाबा। चलिए अच्छा, डिफरेंस कितना आएगा? डिफरेंस हो जाएगा minus ten minus of minus twelve which is, uh, which is plus two, ठीक है, यस। तो A plus D equals to equals to up to N plus one करेंगे, ट्वेल्व माइनस का, अच्छा ट्वेल्व माइनस का कैसे करेंगे, ट्वेल्व फिर दबाएँगे प्लस माइनस प्लस टू। अब चेक करो क्या माइनस टेन आ रहा है, हाँ मैच हो रहा है, माइनस एट आ रहा है, हाँ मैच हो रहा है, माइनस सिक्स आ रहा है, हाँ मैच हो रहा है। मतलब जो हमारी सीरीज कैलकुलेटर पे आ रही है क्या वो सीरीज इसके साथ मैच हो रही है या नहीं हो रही है। अपन करेंगे तेरह बार तक जाएँगे, तेरह बार तक जाने पर क्या टेन आ रहा है क्या, मतलब अगर मुझसे टेंथ, अ, सॉरी ट्वेल्थ टर्म पूछा जाता तो आंसर होता टेन। दबाया जीटी माइनस ट्वेल्व, ओहो आंसर ही माइनस ट्वेल्व आ गया। मतलब सिर्फ एक बात सुनना ध्यान से, शिद्दत से, शांति से, मोहब्बत से। सर हमें यहाँ पर डी निकालने का वही फॉर्मूला है, second term minus first term, same. अब हम क्या कर रहे हैं, ट्रिक लगा रहे हैं और उसके बाद अगर माइनस ट्वेल्व होता है तो माइनस ट्वेल्व कर देते हैं, प्लस ट्वेल्व होता है तो प्लस ट्वेल्व कर देते हैं। प्लस और माइनस ए मतलब क्या होता है, प्लस और माइनस ए का मतलब होता है अगर ए पॉजिटिव है तो पॉजिटिव कर लो, अगर ए नेगेटिव है तो नेगेटिव कर लो। क्या आंसर माइनस ट्वेल्व आ गया? हाँ सर एक होमवर्क भी दे दो। चलो अब मैं एक होमवर्क दे दूँगा हिंट के साथ, ठीक है। चलिए minus five, minus eight, minus eleven, minus fourteen, find the sum of, uh, fourteenth term. आप कमेंट करके बताओगे इसका आंसर इस वीडियो के बाद, लाइव चैट में मत करना, प्रीमियर में मत बताना, कमेंट करके बताना, ठीक है। क्यों सर ऐसा क्यों? कमेंट में पता पड़ेगा, याद रहेगा बाद में कितने लोगों ने आंसर दिया, और मैं सबका नाम याद रखता हूं। तो जितने लोगों का आंसर आया है सही गलत करेंगे, कॉपी छापना नहीं है किसी और का आंसर। चलिए अब सुनेंगे क्या करेंगे, minus five minus eight, difference क्या हो जाएगा, minus eight minus of minus five, यानी डिफरेंस नेगेटिव आ रहा है क्या। इसका एक छोटा सा लॉजिक देता हूं, समझ में आए तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं।
अगर जीरो की तरफ जा रहा है तो डिफरेंस पॉजिटिव आएगा, जीरो से दूर जा रहा है तो डिफरेंस नेगेटिव आएगा। ये बात लॉजिकल है, समझ में आई, ठीक है? नहीं है तो बेटा ये सब प्लस क्लास में डिस्कस कर पाता हूँ। Unacademy का कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना आप यूज कर सकते हो, code J D sir, J D sir, S I R, ठीक है। हम लोग पूरा कोर्स पढ़ाते हैं, ये भी मैंने आपको सिर्फ एक ट्रिक बताई है, so you can follow this trick. आखिरी में क्या होगा, प्लस और मतलब अपन ने कर दिया, माइनस फाइव, अब वो देखना माइनस का आएगा, हिंट दे देता हूँ, माइनस का करते करते जाएंगे अप टू फोर्टीन दिया तो फिफ्टीन टाइम तक जाएंगे। जी टी क्या यहां पर प्लस फाइव होगा क्या? नहीं, डिफरेंस पॉजिटिव नेगेटिव का है तो अपन करेंगे माइनस फाइव। चलिए आज के लिए इतना रखते हैं, आई थिंक दैट्स इट. ऐसी और कौन से चैप्टर की आप ट्रिक देखना चाहोगे जल्दी बताना, हो सकता है इसके बाद ज्योमेट्रिक मीन की भी मैं ट्रिक ले आऊं। Bye bye sweet guys, bye bye.